अस्सलाम वालेकुम मेरी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत होंगे और बहुत खुश होंगे। तो काफ़ी टाइम बाद मैं व्लॉग शूट कर रही हूँ। तो मैं छोटा सा व्लॉग बनाऊँगी, ज़्यादा बड़ा व्लॉग नहीं है ये। तो आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो ऐसे अगर मुझसे हो सकेगा तो मैं ऐसे छोटे छोटे व्लॉग्स डेली डाल दिया करूँगी। तो काफ़ी टाइम से मैंने कुछ अपलोड नहीं किया था, कुछ अपने बारे में, कुछ स्टिचिंग के बारे में। तो जी, जो लोग मुझे स्टिचिंग का कहते हैं कि आप हमको ये बना के दिखाएँ, वो बना के दिखाएँ, और जो लोग मुझे व्लॉग के लिए डेली बोलते रहते हैं कि आप daily vlogs डाला करें, तो जी जैसे कि आप लोगों को आवाज़ मेरी सुनाई दे रही है, मेरी तबीयत अभी की है ना ठीक नहीं है। चार पाँच महीने से मेरी तबीयत ठीक नहीं चल रही है। मुझे बहुत ज़्यादा डल फील हो रहा है। जैसे कि आपने कश्मीर का वो जो व्लॉग देखा ना, कश्मीर के आने के बाद उसके बाद मैं काफ़ी ज़्यादा वीक हो गई हूँ। मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। तो इसलिए वजह से मैं, मेरा वीडियो बनाने का दिल भी नहीं करता और ना ही मैंने stitching की है पाँच महीने से। तो जो शॉर्ट्स वीडियो मैं डालती हूँ वो मैं बहुत मुश्किल से आप लोगों के लिए स्पेशल मशीन पर बैठती हूँ और है ना बनाती हूँ आप लोगों के लिए स्पेशली। तो यहाँ पे मैं चाप बना रही थी तो सोचा व्लॉग शूट कर लेती हूँ और आप लोगों के साथ थोड़ी इंफॉर्मेशन भी दे दूँगी अपनी लाइफ की। जो आप लोग मुझसे जो मेरे पिछले वीडियोस थे जो वायरल हो चुके हैं उनमें आप कमेंट करते हो कि आप आप ही डेली डेली vlogs बनाया करें, आप stitching का बताया करें, stitching की वीडियोस डाला करें। तो देखिए प्रॉपर stitching तो देखिए मैं रोज़ डेली वैसे stitching करती नहीं हूँ, मेरा वो काम नहीं है, लेकिन मेरा शौक़ है जो मैं कभी-कभी करती थी और आप लोगों के साथ शेयर भी करती थी। और कुछ आइडियाज़ थे जो मेरे माइंड में थे वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती थी, ठीक है। तो अभी भी मेरे पास काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस है, मैंने लिख कर रखे हुए हैं कुछ कुछ तो कि मैंने ये बना के डालना है, ये बना के डालना है, लेकिन वो एक इंसान में एक हिम्मत होती है ना, वो मेरे पास नहीं है अभी। आ, मैं काफ़ी ज़्यादा वीक फ़ील कर रही हूँ इन कुछ दिनों में, आ, क्योंकि मुझे पता नहीं <clears throat> मुझे बुखार रहता है कभी और कभी अभी भी देखे सर्दी ज़ुकाम ये सब चालू, जब से कश्मीर से आई हूँ तब से है ना ये मसले मेरे चालू के चालू हैं। और यहाँ पे देखिए हम लोग इस तरह से है ना लहसुन को ड्राई करने के लिए धूप में रखते हैं, उस पर खाने का जो तेल होता है ना वो लगा के, तो उससे ना वो अच्छे से छिल जाते हैं। और ये देखिए बिल्कुल भी आ, मसला नहीं होता छीलने में, एकदम आसानी से छिल छिल जाते हैं। तो आप लोग भी ट्राई करिएगा ये मेथड, अगर करते हैं तो मुझे कमेंट करके लाजमी बताइएगा। तो यहाँ पे मैंने रख दी थी चाप बॉईल होने के लिए। उसके बाद मैंने जाना था इब्राहिम के बर्थडे पे। आ, मेरा भांजा है इब्राहिम, Nephew है मेरा, तो उसका बर्थडे था आज, तो मैंने वहाँ पे जाना था। तो मैंने फटाफट से काम निपटा लिया था। जो बाकी बचा हुआ काम था तो वो मेरी मदर इन लॉ ने किया कि मैं आके कर लूँगी। वो बाहर जा रहे थे किसी काम से, तो उन्होंने कहा कि थोड़ा तुम कर जाओ, थोड़ा मैं कर लूँगी, तो कोई मसला नहीं, तुम चली। और यहाँ पे मैंने ग्रीन ऑनियन उगाने के लिए रखा हुआ था, जो कि मुझे पता नहीं था। मैं हर दो दिन में इसका पानी चेंज करती रहती हूँ। इस तरीके से मैंने पानी भर कर, मैंने कहीं देखा था, I think YouTube पर ही देखा था, तो मैंने इस तरीके से रख कर ट्राई किया है। ऑलरेडी इसको दो दिन हो चुके हैं, तो ये देखिए ये अभी तक कुछ तो ग्रो हुआ नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों के साथ अपडेट शेयर करती रहूँगी कि ये ग्रो हुआ है या नहीं है। मैं ट्राई कर रही थी, मैं सोच रही थी कि चलो मैं ट्राई करके देखती हूँ, अगर हो जाएगा तो बढ़िया है। और यहाँ पे मेरे कुछ बर्तन वगैरह रखे हुए थे और मैंने खिचड़ी के लिए चावल दाल वगैरह सब रेडी कर दिया था, ठीक है। फिर मैंने है ना गिफ्ट लेने भी जाना था और मैंने रोटियाँ भी बना ली थी। ये देखिए ये मेरी नंद है और ये मैं रोटियाँ बना रही थी फटाफट से, और आप लोगों के साथ शूट कर रही थी कि मैं रोटियाँ किस तरीके से बना रही हूँ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो उल्टा शूट हो गया, थोड़ा सा क्रॉस हो गया कैमरा और मुझे पता ही नहीं, तो इस वजह से आप लोगों को दिखाई नहीं दे रही है प्रॉपर रोटियाँ कि किस तरह से मैं बना रही हूँ। और ये देखें अब जी हम लोग आ गए हैं। मैंने गिफ्ट भी ले लिया था इब्राहिम के लिए, वो मैं शूट नहीं कर पाई क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा जल्दी में थे। आ, मैंने फटाफट से गिफ्ट लिया गिफ्ट शॉप से और जी फिर हम लोग है ना निकल गए डिनर के लिए। तो उसके अब्बू जो है हर दफ़ा डिनर देते हैं हम लोगों को, आ, मतलब हमारी फैमिली को। तो हम लोग डिनर के लिए चले गए थे और यहाँ पे ये आ गए थे, ये देखिए किरामीन काटमीन हमारे बैठे हुए हैं ये दोनों। और ये दोनों जब भी आते हैं बस एक दूसरे की चीज़ों के लिए लड़ते रहते हैं, ये मेरा ये मेरा। और देखिए अभी भी इनकी लड़ाई चालू ही थी। और यहाँ पे देखिए ये हम लोग बैठ चुके थे और यहाँ पे हम लोगों ने ऑर्डर दे दिया था। हाँ जी, तो मैं ये बोल रही थी कि मैं रेगुलर stitching की वीडियोस नहीं डाल सकती, आ, मेरे लिए बहुत ज़्यादा मसला हो जाता है। और ये देखिए हमारा जेंटलमैन कैसे देख रहा है, इसी का बर्थडे था आज। <laughs> हैप्पी बर्थडे इबू। तो अभी तो उसको इतना पता नहीं चलता है, लेकिन वो भी काफ़ी ज़्यादा इंजॉय कर रहा था, मज़ा आ रहा था उसको भी। तो यहाँ पे आप देखें हमारा डिनर कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा था। हाँ जी, तो मैं ऐसे बोल रही थी कि मैं रोज़ डेली stitching की वीडियोस नहीं डाल सकती, मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। जो भी stitching के लिए मेरे चैनल को जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है, आप लोगों का thank you so much. मैं तहे दिल से, से शुक्रिया अदा करती हूँ आप लोगों का, लेकिन I am so sorry, वो मेरा काम नहीं है, वो सिर्फ मेरा शौक़ है और मैं vlogs बनाती हूँ और vlogs डालने की कोशिश करती हूँ। तो हाँ जी, तो ऐसा नहीं है कि मैं stitching की वीडियोस नहीं डालूँगी, मैं डालूँगी, लेकिन डेली बेसिस पे नहीं डाल सकती, तो इस वजह से माजरत। तो vlogs देखने के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसमें stitching की वीडियोस मैं डालती रहूँगी। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।